पहली पीढ़ी के कंप्यूटर 1940 के दशक में विकसित किए गए थे और इसमें सर्किटरी के लिए vacuumtube का इस्तेमाल किया गया था। वे बड़े, महंगे थे, बहुत सीमित भंडारण क्षमता और प्रसंस्करण गति थी और बहुत अधिक रखरखाव की आवश्यकता थी। मशीनी भाषा में प्रोग्रामिंग की जाती थी और पंच कार्ड और papertape का उपयोग करके इनपुट किया जाता था।